अगले टॉपिक पे जाने से पहले, Interest on Capital पे जाने से पहले मैंने उनसे पूछा यार कितना पढ़ा आपने अकाउंट्स का? कहता सर Partnership की पूरी बुक खत्म हो गई, हम कंपनीज की बुक कर रहे हैं। मैंने कहा वाह एक चीज़ पूछूं? मैं कहता हाँ सर। मैंने कहा Interest on Capital किस पे निकालते हैं? बोलता सर क्लोजिंग कैपिटल पे। मैंने कहा वाह यार तूने बहुत अच्छा पढ़ा है, क्या बताऊँ मैं तेरे को। देखो यार Interest on Capital हम ओपनिंग पे निकालते हैं, बच्चे पूरी पूरी बुक पढ़ लेते हैं, उनको ये पता नहीं चलता, क्वेश्चन गलत करते रहते हैं, क्या फ़ायदा उस चीज़ का बताओ। आपको छोटी छोटी चीज़ें नहीं पता जो बड़ी इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक मार्क्स में पूछ सकते हैं ये चीज़ें, या फिर आपका क्या पता profit and loss appropriation account गलत हो जाए, पास्ट एडजस्टमेंट गलत हो जाए, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। यार बच्चों की मुझे कंप्लेन आ रही थी सर प्रॉब्लम हमें पता कहाँ पे आ रही है सर, हम तीन से चार चैप्टर्स तो कर लेते हैं, उसके बाद पीछे चैप्टर बोलने लग जाते हैं। सर कुछ ऐसा तरीका बताओ, कुछ ऐसा तरीका निकालो जिससे क्या हो कि हमें चीज़ें भूलें ना, या कुछ भूलें तो हम आके कुछ ऐसा करें कि रिवाइज़ कर लें, कुछ ऐसा तरीका निकालो जिससे क्या हो सारी चीज़ों का एक बार निचोड़ मिल जाए। फॉर एग्जांपल मुझे फर्स्ट चैप्टर भूल रहा है तो सर मैं आऊँ दस पंद्रह मिनट स्पेंड करूँ आपके चैनल पे और मतलब आपको जो निचोड़ है ना मुझे हर चैप्टर का वो समझ आ जाए, ताकि चीज़ें भूले ना। तो मैंने वैसे कुछ लेके आया हूँ आपके लिए आज अकाउंट्स, आगे इकोनॉमिक्स और फिर बिजनेस स्टडीज़, तीनों में आने वाली चीज़ें। वो, वो क्या है, हम अब रिवीजन सीरीज शुरू करने लगे हैं ताकि आपको रिवीजन में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों अब हम करेंगे क्या बेसिकली, जैसे आज Fundamentals of Partnership firm हम करने वाले हैं। मैं आपको हर क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, मैंने आपको बोल दिया, लेकिन हर टॉपिक का ओवरव्यू दूंगा, क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है वो बताऊंगा, ताकि क्या हो आप जब भी रिवीजन करने बैठा हो आपको चीज़ें रिकॉल होना शुरू हो जाए। फॉर एग्जाम्पल आप फर्स्ट चैप्टर भूल रहे हो, आप आओ दस पंद्रह मिनट स्पेंड करो, बीस मिनट स्पेंड करो, जितनी की वीडियो होगी थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है, तो आपको चीज़ें रिकॉल होना शुरू हो जाएंगी और वापस जाओ आगे का पढ़ो। आपको टेंशन भी नहीं रहेगी कि सर पीछे का नहीं हो रहा, पीछे की चीज़ें आप रिवाइज साथ साथ करते जाओ, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। मैंने तरीका निकाला आप लोगों के लिए। बाकी अगर आप चाहते हो क्वालिटी क्वेश्चंस भी आपको चाहिए तो मैं अलग से वीडियोस की बना दूंगा। मेरा एक whatsapp group भी है, उसमें आप जुड़ सकते हो हमारे साथ। Official ग्रुप मैंने बना चुका हूँ, जिसमें क्या होगा बच्चे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, मैं उनको क्वालिटी क्वेश्चन देता हूँ। जहाँ पे बच्चों को प्रॉब्लम आती है मैं उनकी हेल्प कर देता हूँ। अगर मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो मैं यहाँ पे भी ले आऊँगा, तो वहाँ पे जुड़ सकते हो। बाकी Instagram पे बड़े बच्चे डीएम करते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं, आप भी वहाँ पे पूछ सकते हो। बाकी चलो वीडियो शुरू करते हैं।
It's not a game, it's a rage thing.
तो आओ देखते हैं Fundamentals of Partnership firm में क्या क्या चीज़ें होती हैं। पहला टॉपिक Partnership। Partnership से बेसिक चीज़ क्या होती है, देखो जब भी दो या दो से ज़्यादा लोग एक इकट्ठे मिलते हैं, बोलते हैं चलो यार हम कंपनी में आगे से प्रॉफिट एंड लॉसेस शेयर करेंगे, किस रेशियो में, एग्रीड रेशियो, मतलब जिस रेशियो में वो एग्री करते हैं, तो वो Partnership फर्म कहलाती है। कि जब भी दो या दो से ज़्यादा पार्टनर्स एक साथ आते हैं कि हम प्रॉफिट या लॉसेस फर्म के शेयर करेंगे इन द एग्रीड रेशियो, फिर उसको बोलते हैं Partnership. ठीक है, अब होता क्या बेसिकली, Partnership में डिस्प्यूट होने के काफ़ी चांसेस होते हैं। जैसे मैं आपको बोलूँ Interest on capital कैसे बांटा जाए, प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बांटा जाए, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कैसे दिया जाए, salary of a working partner क्या होगी, ये सारी चीज़ें भी होती हैं। और प्रॉब्लम क्या होती है कि यार डिस्प्यूट हो जाएगा कि ये कैसी चीज़ की जाए। एक पार्टनर बोलेगा भाई प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करो इक्वली, एक बोलेगा कैपिटल के रेशियो में करो क्योंकि मैंने ज़्यादा कैपिटल लगाई है, एक बोलेगा मैंने काम ज़्यादा किया है वैसा करो। तो इन डिस्प्यूट को ख़त्म करने के लिए हम एक डीड बनाते हैं जिसको बोलते हैं Partnership डीड। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ऑब्जेक्टिव टाइप में आ सकती है, एमसीक्यू में आ सकती है। अगली चीज़, अब मैं आपको चीज़ बता दूं कि Partnership डीड जो होती है ना, बनाना ज़रूरी नहीं होता, ज़रूरी नहीं होता। तो कोई कोई लोग Partnership डीड नहीं बनाते। अब प्रॉब्लम आती है अगर Partnership डीड नहीं होगी तो आपको डिस्प्यूट खड़ा हो गया, फिर हम चीज़ों को कैसे करेंगे सर, वो बता दो। देखो Partnership एक्ट 1932 हमें क्या बोलता है, उसमें थोड़े प्रोविजंस दिए हैं जो हमें फॉलो करनी पड़ती हैं। कब करनी पड़ती हैं? जब एब्सेंस ऑफ Partnership डीड होती है। क्या क्या चीज़ें होती हैं वो हम नज़र डालते हैं। देखो जैसे मैं बोलूँ profit and losses, profit and loss, ठीक है, वो हमेशा इक्वली शेयर होगा in the absence of Partnership deed में, ठीक है। Interest on capital हो गई, आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स हो गई, आपकी रेमुनरेशन होगी कोई भी। जैसे रेमुनरेशन क्या होता है, जैसे मैं बोलूँ सैलरी, कमीशन, ये सब कुछ आपको नहीं दिया जाता। कब नहीं दिया दिया जाता? जब एब्सेंस ऑफ Partnership डीड होती है। अगली चीज़, interest on loan by a partner, मतलब अगर पार्टनर हमें लोन दिया है उस पर इंटरेस्ट हम पे करते हैं, कितना देते हैं इंटरेस्ट ऑन लोन उसको? सिक्स परसेंट पर एनम, ठीक है। ये सारी चीज़ें एप्लीकेबल होती हैं in absence of Partnership deed, जब Partnership डीड नहीं बनी होती, ठीक है। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए। अब next topic profit loss appropriation account पे जाने से पहले ये बनता क्यों है, क्या रीज़न है सर, वो भी बता दो, ठीक है। बच्चों मुझे एक चीज़ बताओ, क्लास इलेवन में फाइनल अकाउंट्स किए थे? यस सर। क्या था उसमें? Trading account, yes sir. Profit and loss account, बिल्कुल सर। उसके बाद बैलेंस शीट आती थी। ये तीन चीज़ें हमारी आती थी। लेकिन वो क्यों होता था? क्योंकि वो सोल प्रोप्राइटरशिप का था, तो हम जो प्रॉफिट होता था उसके बाद सीधा नेट प्रॉफिट निकलता रहा, उसके बाद सीधा हम बैलेंस शीट बना देते थे। लेकिन इसमें क्या है, ये Partnership फर्म है, यहाँ पे हमें प्रॉफिट जो होगा डिस्ट्रीब्यूट भी करना पड़ेगा, किसमें? पार्टनर्स में, ठीक है। तो हम यहाँ पे तीन अकाउंट की जगह चार अकाउंट बनाते हैं। कैसे बनता है, सीक्वेंस सुन लो। Trading account, profit and loss account, उसके बाद जो नेट प्रॉफिट होगा वो ट्रांसफर होता है हमारा profit and loss appropriation account में, और उसके बाद हमारी बैलेंस शीट बनती है। तो profit and loss appropriation account में क्या करते हैं हम, एप्रोप्रिएशंस बांटते हैं, मतलब प्रॉफिट को कैसे बांटा जाता है वो देखते हैं। जैसे पार्टनर्स को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बांटना होगा, सैलरी बांटनी होगी, कमीशन बांटनी होगी पार्टनर्स को, उनसे इंटरेस्ट ऑन लेनी होगी, उनको कोई बोनस प्रोवाइड करना होगा। ये सारी चीज़ें प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में होती हैं। तो ये कब बनता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बाद, बैलेंस शीट से पहले, ठीक है। तो वो देखते हैं कैसे बनता है। देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एक नॉमिनल अकाउंट होता है। आप बोलोगे सर नॉमिनल अकाउंट क्या होता है? नॉमिनल अकाउंट मतलब debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. मतलब जितने भी एक्सपेंसेस लॉस हो रहे हैं उनको डेबिट करो, जितने भी इनकम और गेन्स हो रहे हैं उसको क्रेडिट कर दो। अब मुझे एक बच्चा बोलता Interest on capital से डेबिट में आता है, बट वो तो हमारी इनकम है, वहाँ पे क्यों आता है? मैंने आपको पहले दिन ही शुरू किया था जब पढ़ाना, मैंने आपको क्या बोला था, अपने आप को हमेशा एक फर्म समझना, ना कि एक इंसान। हम अकाउंट्स बनाते हैं फर्म के लिए, हमेशा जो भी हम चीज़ करेंगे फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से ही आपको सोचनी है, ठीक है। तो जब Interest on capital हुआ, Interest on capital firm ने दिया, फर्म के लिए वो क्या हो गया, एक एक्सपेंस हो गया, राइट। तो इसलिए हम वो डेबिट में लिखते हैं। जैसे interest on drawings, interest on drawings firm के लिए क्या एक इनकम है, तो वह कहाँ पे आती है हमारी क्रेडिट साइड में। देखो इसका फॉर्मेट कैसे होता है, मैं आपको सिंपल थोड़ा सा बता दूं, छोटे व्यू में, छोटे तरीके से आपको मैं समझा देता हूँ। देखो यहाँ पे लिख दोगे पर्टिकुलर्स डेबिट में, फिर यहाँ पे आ जाता है अमाउंट आपका, फिर पर्टिकुलर्स, फिर अमाउंट, ठीक है। अगर आपका नेट प्रॉफिट हो रहा होता है, नेट प्रॉफिट कहाँ आता है, यहाँ पे आता है, आप लिखते हो by P and L account और ब्रैकेट में लिख दोगे नेट प्रॉफिट। अगर आपको लॉस हो रहा होता है आप इधर लिख देते हो to P and L account net loss, ठीक है। उसके बाद जो भी एक्सपेंसेस लॉसेज इधर, इनकम और इनकम और गेन्स इधर। जैसे मैं बोलूँ आपको Interest on capital इधर आ जाएगी, सैलरी आ जाएगी, कमीशन आ जाएगी, बोनस आ जाएगा, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाएंगी, ठीक है। और इधर क्या आ जाएगा, Interest on drawings. अब आपको उसको बैलेंस करना होता है। अगर आपकी इनकम साइड ज़्यादा आती है, एक्सपेंस की साइड छोटी आती है, तो आप प्रॉफिट को ट्रांसफर करते हो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। और अगर एक्सपेंस ज़्यादा आ रहे हैं और इनकम कम हो रही है तो आपको लॉस हो गया, वो आप कहाँ पे ट्रांसफर करोगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, वो भी ट्रांसफर कर दोगे। पार्टनर्स को लॉस झेलना पड़ेगा, अगर प्रॉफिट पार्टनर्स कमा रहे हैं तो लॉस होगा तो उनको वो भी झेलना पड़ेगा, ठीक है। ये चीज़ भी आ गई आपको जो इंपॉर्टेंट थी। अब मैं इसमें एक चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट बताने लगा हूँ, ध्यान से समझना। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि profit and loss appropriation account profit and loss account के बाद बनता है, तो इसमें जो भी आइटम्स आती होंगी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के बाद वाली आती होंगी ना, राइट। तो अगर कोई ऐसी आइटम है जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आती है, चाहे इनकम हो चाहे एक्सपेंस हो, अगर वो इंक्लूड नहीं की, उससे पहले यहाँ पे नेट प्रॉफिट आ गया, तो आपको वो चीज़ें ठीक करनी पड़ेंगी। जैसे मैं आपको बोलूँ profit before charging, uh, rent equal to twenty thousand, हमने रेंट चार्ज नहीं किया, उसके बिना प्रॉफिट है बीस हज़ार का, तो रेंट हमारे एक एक्सपेंस है जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आता है, ठीक है, आता है, तो आपको वो पहले ठीक करना पड़ेगा, उसके बाद इधर आना पड़ेगा, ठीक। वैसे ही जैसे सपोज को रेंट है, इंश्योरेंस प्रीमियम है, सैलरी या वेजेस दे रहे हैं किसी वर्कर को, कुछ भी खर्चा, स्टेशनरी का खर्चा, कुछ भी खर्चा जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के आइटम है, अगर उसमें डिडक्ट नहीं की हमने तो आपको डिडक्ट करनी पड़ेगी। वैसे कोई इनकम है अगर जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आती है, अगर हमने इंक्लूड नहीं की तो उसको इंक्लूड करना पड़ेगा, उसको प्लस करना पड़ेगा। एक चीज़ तो ये होगी। दूसरी चीज़, Profit and loss appropriation account में क्या होता है कभी कभी बनाने से पहले लिखा होता है profit after charging salary equal to this one. मतलब जैसे मैं बोलूँ सैलरी सपोज करो एक पार्टनर की है टू थाउजेंड की, ठीक है, टू थाउजेंड की मैं ऐसे बोलता हूँ आपको सैलरी है पार्टनर की, और लिखा होता है कि प्रॉफिट जो है आफ्टर चार्जिंग सैलरी कितना है ट्वेंटी टू थाउजेंड का। अब बताओ मुझे, ये तो प्रॉफिट आता है उसके बाद चीज़ें होती हैं ना, उससे पहले तो होती नहीं है, ठीक है। तो जो मेरा तरीका है बेसिकली दो तरीके से करने के, जो मैं सिखाने वाला हूँ वो ज़्यादा अच्छा तरीका मुझे लगता है और काफ़ी लोग भी फॉलो करते हैं, काफ़ी अच्छा तरीका है। वो क्या, पहले चीज़ों को ठीक कर लो। अगर हमने प्रॉफिट चार्ज कर दिया हुआ है जिसमें सैलरी इंक्लूड हो चुकी है तो उसको ठीक कैसे करेंगे, सैलरी को वापस प्लस कर दो, क्योंकि वो हमने माइनस कर दी, बल्कि वो तो profit and loss appropriation account का हिस्सा है, वो तो यहाँ पे आके माइनस होनी थी, हमने पहले ही कर दी तो उसको प्लस कर दो। तो ट्वेंटी टू थाउजेंड है फॉर एग्जाम्पल, उसमें टू थाउजेंड आप और ऐड कर दोगे, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का आपका प्रॉफिट हो जाएगा। फिर आप profit and loss appropriation account बनाओ, सारी चीज़ें एक बार में कर लो। ये अच्छा तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, लोग क्या समझाते हैं वो ये है कि अगर आपने सैलरी इंक्लूड पहले की कर चुके हो, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आता है profit after charging salary twenty two thousand है, सैलरी इंक्लूड हो चुकी है, तो profit and loss appropriation account अगर आप बनाओगे तो उसमें सैलरी को इंक्लूड मत करो। बट यार अगर आप ऐसे करोगे ना, फिर आपको ना दिमाग में रखनी चीज़ें पड़ेंगी, यार ये चीज़ इंक्लूड हो चुकी है, ये नहीं करनी, यार ये इंक्लूड नहीं किया था इसको करना है, तो आप कंफ्यूज हो सकते हो पेपर में, आपको मतलब प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि पेपर में आप पैनिक कर सकते हो। तो इसलिए ये मत करना, चीज़ों को ठीक कर दो। अगर कोई profit and loss appropriation account की आइटम है जो हमने पहले से चार्ज कर दी है, उसको ठीक कर दो प्लस या माइनस करके। वैसे ही अगर प्रॉफिट है, प्रॉफिट निकला है बिना किसी profit and loss account item के, तो उसको आपको ठीक करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल रेंट नहीं चार्ज किया तो माइनस कर दो, आपने स्टेशनरी चार्ज की, आपने इंश्योरेंस नहीं चार्ज किया प्रीमियम, वो माइनस कर दो, उसके बाद आगे प्रोसीड कर जाओ। अगर आपको बिल्कुल डिटेल में चाहिए ना चीज़ें तो मैं लिंक में दे दूंगा, वहाँ पे देख लो, हर चीज़ में एक्सप्लेन की हुई है बिल्कुल डिटेल्ड मैनर में, ताकि आपका कोई प्रॉब्लम ना हो। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। देखो Interest on capital पे। Interest on capital पे आने से पहले यार मैंने एक बच्चे से पूछा, बड़ी अच्छी स्टोरी है। मैंने उनसे पूछा यार कितना पढ़ा आपने अकाउंट्स का? कहता सर Partnership की पूरी बुक खत्म हो गई, हम कंपनीज की बुक कर रहे हैं। मैंने कहा वाह एक चीज़ पूछूँ? मैं कहता हाँ सर। मैंने कहा Interest on capital किस पे निकालते हैं? <laughs> बोलता सर क्लोजिंग कैपिटल पे। मैंने कहा वाह यार तूने बहुत अच्छा पढ़ा है, क्या बताऊँ मैं तेरे को। देखो यार Interest on capital हम ओपनिंग पे निकालते हैं, बच्चे पूरी पूरी बुक पढ़ लेते हैं, उनको ये पता नहीं चलता, क्वेश्चन गलत करते रहते हैं, क्या फ़ायदा उस चीज़ का बताओ। आपको छोटी छोटी चीज़ें नहीं पता जो बड़ी इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक मार्क्स में पूछ सकते हैं ये चीज़ें, या फिर आपका क्या पता profit and loss appropriation account गलत हो जाए, पास्ट एडजस्टमेंट गलत हो जाए, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। देखो अब आता है Interest on capital जो मैंने आपको बताया। Interest on capital जो है हम हमेशा चार्ज किस पे करते हैं, ओपनिंग कैपिटल पे। तो अगर इन केस किसी क्वेश्चन में आपकी क्लोजिंग कैपिटल दी होगी तो आपको उससे ओपनिंग कैपिटल निकालनी पड़ेगी। वो कैसे निकालोगे वो भी समझ लो। फॉर एग्जांपल क्लोजिंग कैपिटल आपको जितनी भी गिवन होगी उसमें क्या करते हो आप, ड्राइंग्स को प्लस करते हो, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को प्लस करोगे, बिल्कुल सर, लॉस को प्लस करोगे, बिल्कुल सर, प्रॉफिट को माइनस करोगे, कोई एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस हुई है उसको माइनस करोगे। जब ये सारी चीज़ें हो जाएंगी ना आपकी, तो जो आपका आंसर निकलेगा वो आपकी निकलेगी ओपनिंग कैपिटल। और आपको इसके आगे फिर इसके आगे आपको प्रोसीड करना और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इस पर निकालना है। अगर आप चाहते हो यार ये मैं आपको हर चीज़ समझाऊं, लॉजिक समझाऊं इसका क्या है हर किसी के पीछे, लिंक मैं दे दूंगा नीचे। मैंने एक क्वेश्चन समझाया हुआ, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, देख लेना, बड़ा इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। मैं यहाँ पे बस ओवरव्यू दे रहा हूँ, तभी मैंने आपको डिटेल में नहीं समझाया। अगला टॉपिक इंपॉर्टेंट है और अच्छा टॉपिक है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का। एक एक मास्टर न्यूमेरिकल आ जाते हैं कभी कभी वहाँ पे, या फिर आपको पास्ट एडजस्टमेंट में हेल्प कर देगा, या आपको गारंटी ऑफ अ पार्टनर में हेल्प कर देगा। बड़े टॉपिक हैं जहाँ पे आपको हेल्प कर सकता है ये टॉपिक। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पे भी नज़र डालते हैं। अब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पढ़ते हैं बिल्कुल प्लेन मैनर में, बिल्कुल ईजी मैनर में, आपको सिर्फ ओवरव्यू दूंगा। देखो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स निकालने के बेसिकली दो वेज हैं। कौन कौन से? एक है यूनिफॉर्म वे, या आप रेगुलर वे भी बोल सकते हो उसको, ठीक है, और एक है नॉन यूनिफॉर्म जिसको आप इरेगुलर भी बोल सकते हो। नॉन यूनिफॉर्म में हम बेसिकली क्या करते हैं, पहले मैं आपको ये बता दूं। नॉन यूनिफॉर्म होता है जब चीज़ें सेम नहीं चल रही हो। मतलब फॉर एग्जांपल हमने ड्राइंग्स की दिसंबर में स्टार्टिंग में, अगले साल में ड्राइंग की जनवरी के एंड में, फिर आपने की मार्च में, फिर आपने कर ली सपोज करो अप्रैल में, फिर मई में, फिर जून में आपने बीच में कर दी, कोई स्पेसिफिक पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा, उसको बोलते हैं हम इरेगुलर या नॉन यूनिफॉर्म ड्राइंग्स। इसके लिए आपको हर चीज़ के लिए सेपरेट चीज़ें करनी पड़ती है। मतलब आपको एक फॉर्मूला मैंने समझाया था, आपको मैं लिंक में दे दूंगा, प्रोडक्ट मेथड, हर चीज़ में समझाई हुई लिंक में प्रोवाइड कर दूंगा। आ, तो आपको प्रोडक्ट मेथड फॉलो करना पड़ता है, जिसमें आपको हर किसी की सेपरेट ड्राइंग्स निकालनी पड़ती है, गिनने पड़ते हैं कितने मंथ्स रह गए हैं, और आपको चीज़ें प्रोसीड करनी पड़ती हैं। अगला आता है आपका यूनिफॉर्म। अब यूनिफॉर्म में क्या होता है, एक स्पेसिफिक पैटर्न फॉलो होता है। फॉर एग्जांपल ड्राइंग्स हो रही हैं beginning of each month, ending of each month, middle of each month, या क्वार्टरली हो रही हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पे आती हैं। तो इसका फॉर्मूला एक बार रिवाइज कर लेते हैं। अगर आप चाहते हो इसका लॉजिकल वे में बताऊं, नीचे लिंक मैंने दिया हुआ है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स के नाम से, आप जा सकते हो वहाँ पे। वहाँ पे मैंने हर चीज़ के पीछे एक लॉजिक बताया हुआ है, डेरिवेशन सिखाई हुई है, ताकि आपको भूलें चीज़ें कभी भी नहीं। बट यहाँ पे तो हम सब रिकॉल कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप देख लो कैसे फॉर्मूलास होते हैं और कौन कौन से फॉर्मूलास होते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक हमने पढ़ा था बिगिनिंग वाला, एक हमने पढ़ा था मिडल वाला फॉर्मूला, एक हमने पढ़ा था एंड वाला फॉर्मूला, ठीक है। अब प्रॉब्लम बच्चों को मैं बताता हूँ कहाँ पे होती है। देखो आपका जो फॉर्मूला होता है total drawings into rate upon hundred into average period बोलो या एवरेज टाइम बोल लो अपॉन ट्वेल्व, ये आपका फॉर्मूला होता है, ठीक है। प्रॉब्लम बच्चों को जहाँ पे आती है वो ये है एवरेज टाइम पे कैसे निकालना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। जब यूनिफॉर्म ड्राइंग्स हो रही होंगी beginning of every month during twelve months, तो आपका फॉर्मूला क्या आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव। अगर लिखा होगा middle of each month during twelve months तो सिक्स, और अगर एंड की बात हो रही होगी तो फाइव पॉइंट फाइव। वही अगर बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ हो ड्यूरिंग सिक्स मंथ्स हो, फिर क्या करोगे वो भी देख लो। अगर beginning of each month during six months हो, उसका फॉर्मूला क्या होता है थ्री पॉइंट फाइव, उसमें मिडल का फॉर्मूला होता है थ्री और उसका होता है टू पॉइंट फाइव। पूरी डेरिवेशन समझाई भी, अगर आपको सीखनी है आप सीख सकते हो, लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। और नेक्स्ट होता है क्वार्टरली, कि ड्राइंग जो क्वार्टरली हो रही हो। अब क्वार्टरली अगर ड्राइंग्स हो रही होंगी तो सपोज करो बिगिनिंग ऑफ ईच क्वार्टर हो रही होगी तो फॉर्मूला क्या होता है सेवन पॉइंट फाइव, मिडल में हो रही होगी सिक्स, और अगर एंड में होगी फोर पॉइंट फाइव। तो यार ये चीज़ें मैं करवा रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें रिकॉल हो जाएँ। दो और इंपॉर्टेंट केसेस हैं वो भी समझ लो। पहला चीज़, when time is not mentioned, जब टाइम मेंशन नहीं होता, जब टाइम मेंशन नहीं होता, इसमें मैंने आपको स्पेशल क्वेश्चन भी करवाया हुआ है। जब टाइम मेंशन नहीं होता तो हम एवरेज पीरियड लेते हैं सिक्स मंथ्स का। कितना? सिक्स मंथ्स का एवरेज पीरियड लेते हैं। कब लेते हैं? जब टाइम हमें गिवन नहीं होता। एक केस तो ये इंपॉर्टेंट, दूसरा केस क्या है देखो ध्यान से समझना, फर्क समझो। Ten percent, ten percent per annum. I hope आपको चीज़ दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा चलो मैं इधर लिख देता हूँ, टेन परसेंट और टेन परसेंट पर एनम। इसमें क्या डिफरेंस है मुझे खुद बताओ आप। देखो जब खाली टेन परसेंट लिखा होगा इसका मतलब होता है आपको टाइम को कंसीडर नहीं करना, और जब टेन परसेंट पर एनम लिखा होगा तो आपको टाइम को कंसीडर बिल्कुल करना है, ठीक है। सो दोस्तों चलो मैं आपको एग्जांपल समझाता हूँ जो मैं आपको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का बता रहा था, जिसमें पर एनम गिवन होता है, जब पर एनम गिवन नहीं होता, एक एग्जांपल के साथ समझा देता हूँ। बाकी मैंने फुल एक्सप्लेन किया हुआ है, अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है एक वीडियो में, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड किया हुआ है, सेपरेट वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पे ही वीडियो है, तो वो आप देखना चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। तो आओ देखो कैसे, ये मैंने स्टूडेंट्स को भी क्वेश्चन दिया था, बड़ा ईजी है, बट उन्होंने वही ध्यान नहीं दिया, पर एनम वाला उनसे क्वेश्चन गलत हो गया, आपको एक मार्क्स में आ सकता है। देखो क्या मैं बोलता हूँ आपको, ड्राइंग्स आपकी पच्चीस हज़ार है टोटल ड्राइंग्स, ठीक है, और रेट मैं आपको बोलता हूँ आपका है टेन परसेंट पर एनम। और एक केस मैं दे रहा हूँ आपको कि ड्राइंग्स पच्चीस हज़ार ही है, लेकिन आपको जो रेट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट है, वो टेन परसेंट है, ठीक है। तो हमें पता है जब कुछ भी गिवन नहीं होता हम छः मंथ्स लेते हैं, ठीक। लेकिन मैंने आपको क्या चीज़ समझाई, जब पर एनम नहीं गिवन होगा तो छः मंथ्स का टाइम नहीं लेना, आप टाइम लेते ही नहीं हो। तो यहाँ पे सीधा पच्चीस हज़ार इंटू टेन परसेंट आप कर दोगे, आपका आंसर निकल जाएगा। बच्चों ने इधर सिक्स बाई ट्वेल्व किया था, जो चीज़ गलत है, ठीक है। अगर आपका पर एनम गिवन होता फिर आप क्या करते, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड into ten percent into six by twelve, फिर आपका आंसर सही होता। तो ये चीज़ें छोटी मोटी चीज़ें लेकिन आप गलत करते हो। दोस्तों अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो कि पास्ट एडजस्टमेंट जिसको हम बोलते हैं। अब पास्ट एडजस्टमेंट होता क्या है? देखो इलेवंथ में रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स पढ़ा था, हाँ सर, बस उसका भाई है। मतलब या जैसे वहाँ पे हम चीज़ों को ठीक करते थे ना, यहाँ पे हम ठीक करते हैं। देखो हमारे पास कोई गलत होती चीज़, जैसे फॉर एग्जाम्पल Partnership फर्म बना रहे हैं, हमने प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में कोई गलती कर दी, कोई भी अकाउंट्स बनाते हो Partnership में हमने कोई गलती कर दी। अब होता क्या बेसिकली हमारे पास दो तरीके हैं, वापस जाओ सारी चीज़ें ठीक करो। फॉर एग्जांपल आप अगर आपकी प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन में कोई गलती है, पार्टनर्स कैपिटल में कुछ गलती है, या मतलब आपकी जहाँ भी गलती हो रही है उसको जाके ठीक करो, बड़ा लंबा प्रोसेस हो जाएगा कि पूरा वापस ठीक करो। दूसरा चीज़ क्या होती है कि आप एक रेक्टिफाइंग एंट्री पास करो, जिसको हम एडजस्टमेंट एंट्री भी बोलते हैं, वो पास कर दो, आपकी सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो हम वो करते हैं। मैं आपको सिखाऊंगा पास एडजस्टमेंट में कैसे एंट्री पास करते हैं। स्टूडेंट से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार मार्क्स का हर बार आते हैं सीबीएसई में, ऑलमोस्ट 99% चांस है इसका इस बार भी आने का, क्योंकि हर साल रिपीट होते हैं ऐसे क्वेश्चंस और इतने ईजी क्वेश्चंस है ना, मैं आपको क्या बताऊं। बस आपको ना इस चीज़ में बच्चे क्या होता है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि बच्चे ना बहुत सारे मेथड्स देख लेते हैं, उनको समझ नहीं आता कौन सा मेथड फॉलो करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वही मेथड फॉलो करना, वही मैं आपको यहाँ पे समझाने लगा हूँ, थोड़ा ओवरव्यू देने लगा हूँ, वही फॉलो करना, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बड़ा ईजी मेथड है। क्या समझ लो यहाँ पे। देखो हम पास एडजस्टमेंट क्या करेंगे, एक अकाउंट बनाएंगे पर्टिकुलर्स का। सपोज को हमारे दो पार्टनर्स हैं ए और बी, तो हमने ए और बी का अकाउंट बना लिया और एक फर्म बना दिया, ठीक है। सब में एक डेबिट क्रेडिट का कॉलम बना लेंगे अलग अलग से, ठीक है, अलग अलग हमने सबका कॉलम बना लिया। अब मुझे बस आप एक चीज़ बताओ, अगर हमने Interest on capital देना पार्टनर्स को, पार्टनर्स का क्या है फ़ायदा, तो पार्टनर्स का फ़ायदा क्या करेंगे हम, क्रेडिट करेंगे, बिल्कुल सही। लेकिन नुकसान किसका है, यस बिल्कुल सही, फर्म का नुकसान है। मतलब मैं आपको समझाना चाहता हूँ, एक का फ़ायदा, अगर पार्टनर्स का फ़ायदा फर्म का नुकसान है। वैसे वाइस वर्सा भी चलता है, फर्म का फ़ायदा होगा पार्टनर्स का नुकसान होगा। फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स अगर पार्टनर पे करेंगे उनका नुकसान है, क्या करेंगे हम उनको, डेबिट। तो मुझे भी एक चीज़ बताओ, अगर पार्टनर्स का डेबिट है, फर्म का क्या होना चाहिए, वो क्रेडिट होना चाहिए, मतलब पार्टनर्स का लॉस फर्म का फ़ायदा। अगर हम पार्टनर्स को डेबिट करें फर्म क्रेडिट होगी, अगर फर्म डेबिट हो रही है पार्टनर्स क्रेडिट होंगे, मतलब उल्टी चीज़ें चलती हैं। मतलब जो एक चीज़ का फ़ायदा है दूसरे बंदे का नुकसान है, फर्म का फ़ायदा पार्टनर्स का नुकसान। बस यहाँ पे वही चीज़ सीख के आपको चीज़ें बढ़ानी है। अब मैं आपको सपोज एक क्वेश्चन समझाता हूँ, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल हमने फोर परसेंट में बांटना था, हमने बांट फाइव परसेंट पे दिया। देखो बांटना कितने पे था, फोर पे, बांट फाइव पे दिया। इसको ठीक कैसे करेंगे, जो हमने गलत बांटा उसको वापस ले लो और जो बांटना उसको ठीक कर दो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल दे रहा हूँ। जैसे देखो इंटरेस्ट जो आपने सपोज करो बांटना आपको फोर पे था, आपने फाइव पे बांट दिया, जो गलत हुआ उसको वापस ले लो और जो नहीं किया उसको दे दो। तो क्या करोगे यहाँ पे, जो गलत हुआ, क्या गलत हुआ था हमने, तो हमने पाँच परसेंट पे बांट दिया था, बांटना किस पे था, चार परसेंट पे। तो interest on capital at five percent per annum टेकन बैक वापस ले लो। मैं ऐसे हाइपोथेटिकल फिगर्स ले रहा हूँ ताकि आपको समझाने के लिए। टेकन बैक जो हमने इंटरेस्ट ऑन पार्टनर्स कैपिटल वापस ले लिया, पार्टनर से ले लिया, पार्टनर्स का क्या हो गया, नुकसान हो गया, उनसे कैपिटल वापस ले ली, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उनसे वापस ले ली, तो उनका नुकसान हो गया। क्या करोगे, सपोज करो यहाँ पे टू हंड्रेड है, टू हंड्रेड और इसके मैं बोलता हूँ थ्री हंड्रेड है, सपोज करो ऐसे बता रहा हूँ आपको। तो अगर पार्टनर्स का डेबिट है, फर्म का क्या हो जाएगा, वो क्रेडिट हो जाएगा, तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड आप डाल दोगे। और मैं बोलता हूँ देना कितना है, चार परसेंट पे देना है, तो interest on capital at four percent to be provided या टू बी गिवन, कुछ भी लिख सकते हो, टू बी प्रोवाइडेड, ठीक है। अब मैं सपोज करो इसकी फिगर लेता हूँ, फॉर एग्जांपल वन फिफ्टी हमने इसको देना था, ठीक है, और इसको देना था टू हंड्रेड, ठीक है सर, ये तो ईजी है। अब मुझे एक चीज़ बताओ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम दे रहे हैं पार्टनर्स को, पार्टनर्स का फ़ायदा, पार्टनर्स को हमने कर दिया क्रेडिट, लेकिन हमने क्या सीखा था, अगर पार्टनर्स का फ़ायदा नुकसान किसका, फर्म का। अगर हम पार्टनर्स को क्रेडिट करें, फर्म को करेंगे डेबिट करेंगे, तो यहाँ पे लिख दोगे आप थ्री फिफ्टी डेबिट में। देखो यही हमसे गलती हुई थी, बात खत्म। अब हमने क्या हमेशा पढ़ा था, debit is always equal to credit. Firm का जो हमेशा डेबिट होता है किसके इक्वल होता है, क्रेडिट के इक्वल होता है, हमने पढ़ा हुआ है। तो अब देखो यहाँ पे आ रहा है फाइव हंड्रेड, यहाँ पे आ रहा है थ्री फिफ्टी। अब आप इसको बैलेंस करोगे, कैसे करोगे बैलेंस, नीचे लिख दो यहाँ पे फाइव हंड्रेड दोनों जगह। अब यहाँ पे फाइव हंड्रेड था, यहाँ पे थ्री फिफ्टी था, बराबर करने के लिए क्या करोगे, यहाँ पे वन फिफ्टी डालोगे, जैसे हम बैलेंस फिगर डालते हैं, ये वन फिफ्टी आपकी आ गई फिगर, ठीक है, जो आपका बैलेंस करके आया। अब आपको इसको एडजस्ट करना पड़ेगा, एडजस्ट कैसे करोगे बताओ, डेढ़ सौ कहाँ पे आ रहा है, डेबिट में। अगर फर्म के डेबिट में आ रहा है तो पार्टनर्स के कहाँ पे आना चाहिए, क्रेडिट में आना चाहिए। और पार्टनर्स का क्रेडिट मतलब फ़ायदा या नुकसान, पार्टनर्स का क्रेडिट मतलब फ़ायदा, मतलब उनका प्रॉफिट, तो प्रॉफिट जो होगा उनमें डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे, तो यहाँ पे लिख दोगे profit to be distributed, profit to be distributed, और डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। अब मुझे नहीं पता उनकी क्या रेशियो है, सपोज करो मैं बोलता हूँ कि इक्वल रेशियो है, इक्वल रेशियो है, तो आप डिस्ट्रीब्यूट कर दो इक्वल रेशियो में सेवेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव, फिर आप इसको आगे प्रोसीड कर लो, आपका निकल जाएगा आंसर। फॉर एग्जाम्पल आप इसको क्या करोगे, आप सबको बैलेंस करोगे, यहाँ पे आएगा टू हंड्रेड, इन सबका टोटल करोगे, यहाँ पे आएगा टू ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे थ्री हंड्रेड, यहाँ पे टू सेवेंटी फाइव। अब हम क्या देखते हैं कौन सा बड़ा कौन सा छोटा है, यहाँ पे कौन सा बड़ा आ रहा है, क्रेडिट साइड बड़ी आ रही है तो लिख दोगे ट्वेंटी फाइव, आगे क्रेडिट लिख देना। यहाँ पे कौन सी बड़ी आ रही है, डेबिट साइड बड़ी आ रही है, कितनी, ट्वेंटी फाइव डेबिट की। तो जो साइड जो डेबिट आ रही है डेबिट में लिख दो, जो क्रेडिट आ रही है वो क्रेडिट में लिख दो। मतलब इसकी एंट्री क्या हो जाएगी दोस्तों, बीस कैपिटल अकाउंट डेबिट, जो डेबिट ज़्यादा आता है उसको डेबिट कर दिया, और जो क्रेडिट आता है उसको क्रेडिट कर दिया टू एस कैपिटल अकाउंट। ऐसे कुछ भी कोई भी गलती है उसको ठीक कैसे करना आपने, आपका निकल गया। सो दोस्तों कोई भी गलती उसको क्या करना है आपने, जो भी आपसे गलती हुई है उसको ठीक कर दो, जो चीज़ हमने गलती से प्रोवाइड कर दी है उसको वापस ले लो, जो देनी है उसको प्रोवाइड कर दो, बात खत्म। फिर से समझा रहा हूँ, जो गलती हुई है उसको ठीक कैसे करेंगे। सपोज करो मैं बोलता हूँ प्रॉफिट बांटना भूल गया, तो प्रॉफिट अभी बांट दो। मैं बोलता हूँ मैंने प्रॉफिट गलत बांध दिया और Interest on Capital बांटी नहीं, तो प्रॉफिट जो गलत बांधता उसको वाले वापस ले लो, Interest on Capital प्रोवाइड कर दो। तो पास्ट एडजस्टमेंट ऐसे ही चलती है। अगर आप चाहते हो मैं फुल फ्रेश क्वेश्चन और लेके आऊँ, दो क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ पास्ट एडजस्टमेंट पे, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप देख लेना, आपको मजा आ जाएगा। थोड़ी लंबी वीडियो, लेकिन उसमें ना बिल्कुल बारीकी से हर एक की छोटी छोटी चीज़ बताई हुई है आपको, ताकि आपको हर चीज़ के पीछे लॉजिक समझ आए। यहाँ पे तो चलो मैं ओवरव्यू दे रहा हूँ, इसलिए आपको प्रॉब्लम हो सकती है अगर आपने वो चीज़ नहीं पढ़ी हुई। मैं बोलता हूँ ये पढ़ लो, अगर आपने नहीं पढ़ा हुआ पास्ट एडजस्टमेंट तो लिंक है, पहले वहाँ पे जाओ, उसके बाद यहाँ पे आना, ताकि आपको पूरा ओवरव्यू मिल जाए। तो I hope आपको ये चीज़ समझ भी आ गई होगी। अब हम आते हैं नेट प्रॉफिट बिफोर कमीशन और नेट प्रॉफिट आफ्टर कमीशन पे। अगर आप चाहते हो मैं डिटेल वीडियो बता दूं इस चीज़ पे तो कमेंट कर देना, मैं बना दूंगा, ठीक है। अभी मैं सिर्फ फॉर्मूला बताता हूँ जो क्या होता है। देखो नेट प्रॉफिट बिफोर कमीशन में क्या होता है, अगर हम बिफोर की बात करें तो आपका फॉर्मूला क्या होता है, net profit into rate upon hundred. ये तो आपने हर जगह काफ़ी जगह किया हुआ भी है। चेंज क्या है, नेट प्रॉफिट आफ्टर कमीशन, मतलब जब कभी-कभी क्या होता है कि हम डिडक्शन करते हैं कोई चीज़ों को, उसके बाद कमीशन को कैलकुलेट करते हैं। तो इधर आ जाएगा net profit into rate upon hundred plus rate, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। ये आपको मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ, अगर डिटेल वीडियो चाहिए कि मैं आपको उसके पीछे लॉजिक भी बता दूँ तो मैं बता देना, मैं बना दूंगा, कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है। अगला टॉपिक जो profit and loss appropriation account के मतलब बराबर होता है, थोड़ा चेंज होता है, उसका नाम टॉपिक है गारंटी ऑफ अ पार्टनर। काफ़ी बच्चे मिस कर देते हैं वो टॉपिक को, बड़ा ईजी टॉपिक है, आपको मिस नहीं करना चाहिए। Basically guarantee of a partner में होता क्या है, सपोज करो ए और बी पार्टनर्स हैं, ठीक है, उन्होंने सी को एडमिट किया Partnership में वन बाई टेन शेयर के लिए। अब वो सी को बोलते हैं तू वन बाई टेन शेयर के लिए तो आ जा, लेकिन तेरे को हम गारंटी दे रहे हैं कि मिनिमम प्रॉफिट तेरा दो लाख होगा ही होगा। तो सी पता है आगे से बोलता है अगर नहीं हुआ फिर, फिर क्या करोगे? तो पार्टनर्स बोलते हैं अगर कोई डेफिशिएंसी आती है, अगर थोड़ा कम आता है, हम अपने हिस्सों में से दे देंगे। तो अब बाकी क्वेश्चन डिपेंड करता है, क्वेश्चन टू क्वेश्चन वेरी करता है। कभी-कभी दोनों पार्टनर्स देते हैं जब कुछ भी लिखा नहीं होता, और कभी-कभी क्या होता है एक ही पार्टनर देता है जैसा वो एग्रीमेंट साइन हुआ होगा वैसा, ठीक है। तो गारंटी में हम कुछ भी नहीं करते, basically normal profit and loss appropriation account ही चलता है आपका। बस एंड में जब आप नेट प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो अगर डेफिशिएंसी होगी जिसको हमने गारंटी दी है कि तेरे को इतना प्रॉफिट मिलना ही मिलना है, तो वो पार्टनर्स बॉन्ड कर देते हैं। गारंटी ऑफ अ पार्टनर इतना सा ही है। Last topic partners capital account, बहुत अच्छा टॉपिक है, आपको एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ वगैरह में भी यूज़ होता है। तो बेसिकली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में दो तरह के अकाउंट बनते हैं, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या कैपिटल अकाउंट मेथड बोलो, कुछ ही बोलो, दो तरह के मेथड होते हैं इसमें। कौन सा होता है, एक होता है फिक्स्ड कैपिटल मेथड और दूसरा आपका होता है फ्लक्चुएटिंग मेथड।
तो इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है वो मैं आपको बता दूं। फ्लक्चुएटिंग मेथड में क्या होता है दोस्तों, बेसिकली एक ही अकाउंट बनता है। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा अकाउंट बना, ये हमारा अकाउंट है, ये ए और बी पार्टनर्स हैं, ठीक है, और यहाँ भी ए और बी पार्टनर्स हैं। I am sorry यार जगह कम है थोड़ी, तो माफ़ी देना उसके लिए, या मैं पर्टिकुलर्स लिख देता हूँ, ठीक है। तो सपोज करो ए और बी पार्टनर्स हैं, तो फ्लक्चुएटिंग मेथड में क्या होता है, सारी एंट्रीज इधर ही आती हैं, आपका बैलेंस ब्रॉड डाउन आ जाएगा इधर, ठीक है। उसके बाद Interest on capital. अच्छा एक चीज़ आपको मैं बता दूं, बच्चे मेरे से पूछते हैं सर ये क्रे-, अ, क्रेडिट साइड क्यों आता है? दोस्तों देखो, कैपिटल अकाउंट का बैलेंस हमेशा क्रेडिट ही होता है। फॉर एग्जांपल क्रेडिट का मतलब क्या होता है, अगर मैं बोलूँ किसी चीज़ का क्रेडिट बैलेंस है, मतलब उसका जो ओपनिंग बैलेंस होगा ना वो आपकी क्रेडिट साइड में आएगा। और इससे होता क्या है, अगर सपोज करो किसी चीज़ का क्रेडिट बैलेंस है तो जो भी उस चीज़ के रिलेटेड फ़ायदे होते हैं, फॉर एग्जांपल ये पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट बना रहे हैं, पार्टनर्स का जो भी फ़ायदा मिलेगा, जैसे उनको सैलरी मिल रही है, Interest on capital मिल रहा है, कमीशन मिल रही है, उनको प्रॉफिट मिल रहा है, कुछ मिला जो उनका फ़ायदा हो रहा है, वो सारा आप इधर डालते हो। और वही अगर उनका कोई नुकसान हो रहा है तो इधर डालते हो। For example interest on drawings, कोई एक्सपेंस उनका हो रहा है तो आप इधर डालते हो, ठीक है। वैसे जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं बोलता हूँ आपको कैश अकाउंट, कैश आप बोलोगे एक एसेट है, तो एसेट का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है, तो जो भी चीज़ इंक्रीज होती है जब कैश के रिलेटेड तो हम वो डेबिट साइड में डालते हैं। तो मैं सिर्फ जस्ट आपको एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूँ, ठीक है। तो फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट में सारी चीज़ें एक ही अकाउंट में होती है। यहाँ पे हम लिख देंगे आपका ड्राइंग्स आ जाएगा, फिर आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स आ जाएगा, ये सारी चीज़ें आपकी आ जाएंगी और एंड में आप बैलेंस कैरी डाउन लिखते हो, ठीक है। ये आपका आ गया फ्लक्चुएटिंग। अब दोस्तों फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट पे आते हैं। फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट मेथड में बेसिकली दो तरह के अकाउंट्स बनते हैं। एक अकाउंट का नाम होता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और दूसरे अकाउंट का नाम होता है पार्टनर्स करंट अकाउंट, ठीक है। इसमें होता क्या बेसिकली पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में as the name suggest in the fixed में, फिक्स्ड मेथड में आपको सिर्फ एक पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ता है अलग से, जिसमें आपको सिर्फ कैपिटल की एंट्रीज रिकॉर्ड करनी है। मतलब जो भी एंट्री कैपिटल के रिलेटेड होगी बस वही एंट्रीज आएंगी। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे to by balance brought down आ जाएगा, जो भी आपका होगा कैपिटल का बैलेंस। उसके बाद बाय कैश, बाय कैश मतलब जो भी कैश इंट्रोड्यूस हुई, मतलब एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस्ड, जो भी एडिशनल कैपिटल आई होगी वो आपको यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। और उसके बाद आपको इस साइड के लिखना है टू कैश, क्या कौन सी कैश गई, लेकिन कैश कौन सी गई, जो विड्रॉइंग, जो विड्रॉल हुआ, मतलब जो ड्राइंग्स हुई हैं फ्रॉम the capital. देखो ड्राइंग्स भी दो तरह की होती हैं, अगेंस्ट कैपिटल, अगेंस्ट प्रॉफिट। जो ड्राइंग्स कैपिटल में से हुई हैं वो लिखोगे, मतलब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में सारी एंट्रीज किसके रिलेटेड आएंगी, जो पार्ट, अ, कैपिटल के रिलेटेड होंगी, बस उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं करना। इसको हम बोलते हैं, मैं लिख दूँ पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, जगह नहीं थी ऊपर तो मैंने इधर लिख देता हूँ पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है। और दूसरा अकाउंट बनता है जिसको हम नाम देते हैं पार्टनर्स करंट अकाउंट। क्या बोलते हैं? पार्टनर्स करंट अकाउंट। अब पार्टनर्स करंट अकाउंट में क्या होता है बेसिकली दोस्तों, कैपिटल अकाउंट को छोड़ के बाकी जो भी एंट्रीज होती हैं वो इधर आती हैं। फॉर एग्जांपल कोई बैलेंस ब्रॉट डाउन होगा उनका पहले से, वो लिखोगे, Interest on capital लिखोगे। उसके बाद मैं आपको बोलूँ सैलरी, कमीशन, कोई प्रॉफिट एंड लॉस डिस्ट्रीब्यूट करोगे, कोई ड्राइंग्स हुई हैं वो। अब ड्राइंग्स कौन सी दोस्तों, आउट ऑफ प्रॉफिट वाली, ठीक है वो। और आपका इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स आ गया। मतलब सारी चीज़ें जो भी कैपिटल को छोड़ के होंगी, सारी ट्रांजैक्शंस पार्टनर्स की, वो आपकी फिक्स्ड कैपिटल मेथड से पार्टनर्स करंट अकाउंट में आती है। इसको बोलते हैं पार्टनर्स करंट अकाउंट। सो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, जहाँ पे हमने आज पूरा ओवरव्यू ले लिया फर्स्ट चैप्टर का। वीडियो थोड़ी लंबी तो हो गई, लेकिन यार अगर आपने पूरी देख ली ना, आपको पूरा रिकॉल हो जाएगा क्या क्या चीज़ें यहाँ पे होती हैं, एक भी चीज़ छोटी छोटी बारीकी वाली नहीं छूटेगी। बाकी आप टेंशन मत करो, क्वालिटी क्वेश्चंस भी आने वाले हैं। नीचे question of the day series given है, वहाँ पे जाओ, आपसे तीन से चार क्वेश्चन अच्छे मिल जाएंगे जो मैंने करवाए हुए हैं अभी तक। एक बार देख लेना, बताना मुझे सॉल्व हुए नहीं हुए, क्योंकि तीन से चार क्वेश्चन जो है ना वो एक बार आप चलो खुद देख लेना जाके, मैंने कुछ बोलूँगा। लेकिन यार आपको बहुत सारा काम है करने को, अगर आप मेहनत करना चाहते हो, अच्छे मार्क्स लाना चाहते हो तो आपको करनी पड़ेगी। बाकी यार कहीं भी हमेशा जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ पे जुड़ जाओ, व्हाट्सअप का ग्रुप है वहाँ पे भी जुड़ सकते हो। बाकी यार अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक जरूर करना यार वीडियो पसंद आई हो तो। बाकी यार आप पता है क्या, आप लोग आते तो हो लेकिन वीडियो पसंद भी आती है, कमेंट भी करते हो, लेकिन शेयर नहीं करते हो यार, कर दिया करो, हमें मोटिवेशन मिलती है, मज़ा आता है। बाकी यार जल्दी से अकाउंट्स की वीडियो एक और आने वाली है, इकोनॉमिक्स की वीडियो मैं डाल दूंगा, बिजनेस स्टडीज़ की डाल दूंगा और ओवरव्यू दूंगा। मैं आपको हर चीज़ समझा नहीं रहा, मतलब आप चाहते हो अगर समझाऊँ तो मैं स्पेसिफिक टॉपिक समझा दूंगा, लेकिन यहाँ जो मेरा मेन मोटिव आपकी रिवीजन करवाना, तो आपको चीज़ें भूले ना, आपको एक मतलब दिमाग में ना एक फ्लो चार्ट हो जाएगी यार बिजनेस स्टडीज़ में ना कैरेक्टरिस्टिक्स में ये चीज़ें होती हैं यार, इंपॉर्टेंस ये होती हैं, इकोनॉमिक्स में यहाँ पे चीज़ ऐसे फॉलो करते हैं, अकाउंट्स में ये topics हैं, इनमें से ही क्वेश्चंस आएंगे। ये सारी चीज़ें ना आपको टिप्स पे होनी चाहिए, वो मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। लर्न नहीं करेंगे हम, हम एक तरह से एक रिवाइज कर रहे हैं बट समझ के चल रहे हैं, क्लियर। सो दोस्तों this is Shivam Johar signing off, do take care, अपना ध्यान रखो, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बेस्ट विशेस।